फत्याबाद में रतिया से आलिका आने वाली बस में चात्रों और बस चालकों के बीच विवाद सामने आया है जहां चात्रों ने आरोप लगाया है कि बस की सर्वेस एक घंटे कर दी है बसों को ओवरलोड करके ले जाया जाता है जिसे चात्रों और बजुर्गों को परिशानी का सामना करना पड़ता है इतना ही नहीं पहले किरायत 10 रुपे होता था जो अब मर्जी से बढ़ाकर 15 रुपे कर दिया है वही चात्रों ने आरोप लगाया है कि शाम के समय ड्राइवर शराब का सेवन करके बस चलाते है बता दे कि परिचालक की मनमानी को देखकर चात्रों ने उनका विरोध किया जिसके बाद बात इतनी बढ़ गई कि उन में हाथ अपाई और गाली कलोच भी हुई पहले तो इन्हों ने टाइम टेबला जो गंटे की सर्विस कर रखी है अब करती है और जक्के से आज भी इन्होंने करती है और शाम को आने वाले समय है जो इनके ड्राइवर है वो ड्रेंक करकर बस लेकर आती जाते हैं लेकिन ये अपने उपर से कहरें लेकिन बार्ट को देखकर यह खाटे हों सब्सक्राइब करें ले जाया है और जो पहले की तरह जो अपना अक्राइब हो भी सेम करा किया जा सर्पाइब कि यह सब्सक्राइब करें आगे रिव्सक्राइब करें रिवेंगे बीक हैं रिवेमिले रिव्सक्राइब किराया 15 रुपे बनता है कोई तब भरी जांदे कंदेजी असी डेली पे जानने है कोई दासर पे देंदा है कुप पंजर पे देंदा है कि अगर कनेक्टर ने किया भी असी पंदरा दो कात नहीं ले जावांगे उटस जागे नने अपर अबर कनेक्टर ना लगता भाई जिती है 15 मुंडे रवाशत हूं अलिक्ये दे लालवास दे तन चार मुंडे असी जे तो गया उटसे गल्प उची ता सन्ना काडी करोच किता पुरा भावार किता है असी जिन्ने ताक इस गल्प को फैसला नहीं उन्दा लिक्ये ताक आसी बस नहीं चलावागे